दोस्तों, अगर आप घर बैठे ऑनलाइन टीचिंग करके 40 से पचास हज़ार रुपये प्रति मंथ कमाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे Teachmint कैसे यूज करना है। Teachmint का यूज करके आप आराम से घर बैठे छात्रों को पढ़ा करके यहाँ पर पैसे कमा सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन तरीका है ऑनलाइन टीचिंग, कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर बैठे ही सारा काम आपको करना है। तो सबसे पहले आपको Teachmint एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। गूगल प्ले स्टोर पर इसका जो ऐप है वो आपको मिल जाएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके आप आएंगे। आपको बता दें इस ऐप को अब तक एक करोड़ से ज़्यादा टीचर्स ने डाउनलोड किया हुआ है, एक लाख से ज़्यादा रिव्यूज़ हैं, उसमें से 4.5 की रेटिंग है जो कि बहुत ही बेस्ट है। अब यहाँ पर आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने जो इसका इंटरफेस आएगा कुछ इस तरीके से आपके सामने आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको लॉगिन करना है, आपको अपने मोबाइल नंबर के माध्यम से अपना नाम, इंस्टीट्यूट का नेम वगैरह डाल करके यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है। अब लॉगिन करने के बाद जो सबसे पहला काम आपको करना होता है वो यहाँ पर आपको अपना क्लासरूम क्रिएट करना होता है। जैसे एग्जांपल के लिए देखो, मैंने यहाँ पर क्लासरूम क्लास फाइव क्रिएट किया हुआ है, लेकिन मैं आपको डेमो के लिए एक नया क्लासरूम क्रिएट करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आता है क्रिएट क्लासरूम का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप डालेंगे क्लास का नाम। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको डाल के दिखाता हूँ क्लास नाइन, ठीक है। अब यहाँ पर कौन सा सब्जेक्ट आप पढ़ाना चाहते हो उस सब्जेक्ट का नाम डालना है। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर बताता हूँ हिंदी, ठीक है। हिंदी से डाला, तीन चार ऑप्शन आपके पास आ चुके हैं, इनमें से जो आपके ऊपर अप्लीकेबल होता है उसको सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर हिंदी ग्राम हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हिंदी मैंने लैंग्वेज सेलेक्ट कर लिया हुआ है, और अगर आप चाहें तो यहाँ पर एक से ज़्यादा सब्जेक्ट भी सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे कि आप जो Teachmint एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं तो आप क्या हैं, मतलब आप क्या एक ट्यूशन या कोचिंग क्लासेस चलाते हैं, या कोई स्कूल चलाते हैं, या आपकी शौक़ है, हॉबी है पढ़ाना, ठीक है। तो आप जो भी आपके ऊपर लागू होता है तो आपको यहाँ पर टिक करना। मैं यहाँ पर डाल देता हूँ ट्यूशन या कोचिंग क्लासेस। अब क्रिएट क्लासरूम पर आपको क्लिक कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर आपका क्लासरूम क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए ये क्लासरूम की आईडी आपको मिल चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे लिखा हुआ इनवाइट स्टूडेंट्स, तो इनवाइट स्टूडेंट्स को जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखो आपको शेयर का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। और व्हाट्सएप पे या टेलीग्राम पे जहाँ पर भी आपके स्टूडेंट्स हैं वहाँ पर उनको शेयर कर देंगे, तो जो आपके स्टूडेंट्स हैं इस लिंक के माध्यम से आपके क्लासरूम को ज्वाइन कर लेंगे, और जब भी आप पढ़ाएंगे उनको नोटिफिकेशन चला जाएगा, ठीक है। आप उनको ग्रुप में भी बता सकते हैं, उनको पर्सनली बता भी सकते हैं कितने बजे से क्लास आपकी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपको वीडियो वगैरह कैसे अपलोड करना है, लाइव वगैरह कैसे पढ़ाना है, और क्या-क्या यहाँ पर फीचर्स हैं, ठीक है। तो जैसे आपका क्लासरूम क्रिएट हो जाता है उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा स्टडी मटेरियल का, ठीक है। आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए आप चाहें तो यहाँ पर अलग अलग फोल्डर बना सकते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए अगर आप हिंदी पढ़ा रहे हैं तो यहाँ पर हिंदी का फोल्डर बना दीजिए, ठीक है, और यहाँ पर क्रिएट कर दीजिए तो ये फोल्डर बन जाएगा आपका इस हिंदी का। हिंदी के अंदर जो भी आपको अपलोड करना है वीडियो, ठीक है, तो वो यहाँ पर प्लस के आइकन पे क्लिक करके अब यहाँ पर क्या अपलोड करना चाहते हैं, कोई आप इमेज अपलोड करना चाहते हैं या कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं या पहले से आपका रिकॉर्ड किया हुआ वीडियो है उसको आप अपलोड करना चाहते हैं या फिर कोई यूट्यूब का वीडियो उसको आप अपलोड करना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कई सारे फीचर्स हैं, उनका यूज करके आप यहाँ पर वीडियो अपलोड कर सकते हैं रिकॉर्ड करके, और ये जो वीडियो होंगे आपके स्टूडेंट्स को दिखेंगे और वहाँ से जो क्या है कि आप बच्चे आपसे कनेक्ट हो जाएंगे और वहाँ पर आपके देखेंगे। तो ये तो एक माध्यम हो गया आपका रिकॉर्डेड वीडियो आपको जो है कैसे अपलोड करना है, ठीक है। अब एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर आपको और दिखाता हूँ कुछ चीज़ें। जैसे सपोज करो आप यहाँ पर लाइव आपको पढ़ाना है, तब आप क्या करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे तो आपको एक लाइव का भी ऑप्शन आपको दिखेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्लासरूम के जैसे अंदर जैसे ही जाएंगे आप तो यहाँ पर देखो एक ऑप्शन यहाँ पर आता है लाइव क्लासेस। अगर आप लाइव पढ़ाना है तो आपको यहाँ से पढ़ाना पड़ेगा, आपको क्लिक करना है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए फेचिंग लाइव क्लास डिटेल्स, मेरा देखो कैमरा यहाँ पर ओपन हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर गो लाइव पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और अगर आप रिकॉर्डिंग भी करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया गया है, तो जो आप पढ़ाएंगे वो रिकॉर्ड भी आपका होता जाएगा, लेकिन रिकॉर्डिंग नहीं करना तो इसको आप ऑफ कर देंगे और यहाँ पर गो लाइव जा करके आप बच्चों को लाइव भी पढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो मैं बैक कर देता हूँ इसको, लाइव वाला आपको समझ में आ गया होगा। अगर बच्चों को आप कोई होमवर्क देना चाहते हो तो यहाँ पर देखिए होमवर्क का ऑप्शन है, असाइन लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लिक करना है आपको। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, अपलोड फाइल, टाइप होमवर्क या क्वेश्चन बैंक। तो कोई भी आप यूज कर सकते हैं। अगर आप पर्सनल क्वेश्चन टाइप करके देना चाहते हो तो टाइप होमवर्क वाले पे क्लिक रहने देना है आपको। मैं आपको कहूँगा यहाँ पर क्वेश्चन बैंक का ऑप्शन दिया गया जो कि बहुत अच्छा, इसमें आपको ऑलरेडी रेडीमेड बने बनाए क्वेश्चन मिल जाएंगे, सिर्फ आपको उनको इंपोर्ट करके डाल देना है। अब जो पेपर क्वेश्चन पेपर डालेंगे वो सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा। तो अगर आप सब्जेक्टिव क्वेश्चन रखना चाहते हो सब्जेक्टिव रखिए, मल्टीपल चॉइस देना चाहते हो मल्टीपल चॉइस पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन मैं बैंक पे क्लिक कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे बने बनाए क्वेश्चन कैसे हमें यूज़ करना है। अब यहाँ पर ऊपर सब्जेक्ट आपको चुनना होगा, बहुत सारे सब्जेक्ट हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं पर इंग्लिश चुन लेता हूँ। अब यहाँ पर आपको टॉपिक चुनना पड़ेगा। टॉपिक में यहाँ पर मैं नाउन चुन लेता हूँ कि नाउन वाला टॉपिक से संबंधित हम क्वेश्चन देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर लिखा है सेलेक्ट नंबर ऑफ क्वेश्चन, कितने नंबर है यहाँ पर आपको क्वेश्चन देना है, एक नंबर वाले। तो एक नंबर वाले यहाँ पर मैंने पाँच क्वेश्चन दे दिए। दो नंबर वाले कितने क्वेश्चन देना है तो मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पर दे देता हूँ दस, तो दस दे दिया तो मेरा पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पर देखो कुल मिलाकर के हो गया है, ठीक है। अब अगर और किसी टॉपिक से देना चाहते हैं उनको भी आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर नीचे समरी आपको मिल जाएगी, पंद्रह क्वेश्चन आप दे रहे हैं और पच्चीस टोटल मार्क्स का आपका पेपर रहेगा। क्रिएट होमवर्क पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने यहाँ पर देखो ऑलरेडी रेडीमेड क्वेश्चंस आपके सामने आ जाएंगे। इसमें आपको क्या है, क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, करेक्ट आंसर भी दिख रहा है और यहाँ पर उसका फुल एक्सप्लेनेशन यानी सोल्यूशन भी दिया गया है, ठीक है। तो जैसे बच्चा कोई मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करेगा, इसके बाद सबमिट करेगा तो उसको सोल्यूशन ऑलरेडी मिल जाएगा। इसमें क्या आपको टाइम की बचत होगी, ठीक है। अब सेव होमवर्क पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। सेव होमवर्क पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर देखो टाइप ऑलरेडी आ रहा है, डिस्क्रिप्शन में कुछ लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। अब यहाँ पर देखो सबमिशन डेट, कब किस डेट तक बच्चा ये टेस्ट दे सकता है, यानी सबमिट कब होगा, वो डेट यहाँ पर चुनना है। तो अपने हिसाब से अगर आप क्वेश्चन को दो दिन तीन दिन के लिए देना चाहते हैं तो यहाँ पर अपने हिसाब से डेट और समय चुन लेंगे, उस टाइम तक कोई बच्चा सबमिट कर पाएगा। इस डेट के बाद कोई बच्चा आपका होमवर्क जो है वो सबमिट नहीं कर पाएगा, ठीक है। सब कुछ होने के बाद यहाँ पर क्रिएट होमवर्क पे क्लिक कर देना है। अब देखिए हमारा जो होमवर्क क्रिएट हो चुका है, अब कुछ भी नहीं करना है, बहुत सिंपल सा है। यहाँ पर कोई भी आपको अलग से एक्स्ट्रा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप चाहें तो इस होमवर्क को बच्चों के साथ लिंक के माध्यम से शेयर भी कर सकते हैं। अब जितने बच्चे आपके स्टूडेंट्स जो हैं इस होमवर्क को अटेम्प्ट करेंगे वो यहाँ पर आपको दिखता रहेगा कितने बच्चे ने आपका क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, ठीक है, और कितने कितने नंबर है, सारा एनालिसिस आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, ठीक है। क्लासरूम के अंदर समरी आपको मिल जाएगी, स्टूडेंट्स कितने हैं, सारे स्टूडेंट्स के नाम यहाँ पर मिल जाएंगे, जितने स्टूडेंट्स आपके क्लासरूम को ज्वाइन करेंगे। इसके बाद यहाँ पर होमवर्क, जो होमवर्क देंगे वो सारे के सारे यहाँ पर आपको दिख जाएंगे। इसके बाद यहाँ पर अगर आप कुछ टेस्ट देते हैं तो यहाँ पर टेस्ट आपको दिख जाएंगे, ठीक है। स्टडी मटेरियल जो वीडियो आप अपलोड करेंगे वो सारे वीडियो, ऑडियो, इमेज यहाँ पर आपको दिख जाएंगे, ठीक है। अब चैट, बच्चे का कोई डाउट है तो बच्चे यहाँ पर क्लासरूम के अंदर जा कर के यहाँ पर चैट भी कर सकते हैं, कुछ फ़ोटो वगैरह वीडियो वगैरह भेज भी सकते हैं, और अगर कुछ उनको बोल करके बोलना है ऑडियो मैसेज तो वो भी यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। कुछ आपको नोटिस देना है कि यहाँ इस दिन क्लास बंद रहेगी या नहीं होगी तो नोटिस भी यहाँ से आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, इसको आप लोग यूज करिए। इस तरीके से मैंने एक आपको क्लासरूम बना करके दिखाया कैसे कैसे क्या करना है, ठीक है। इस तरीके से आप कितने भी क्लासरूम यहाँ पर बना सकती हैं और बच्चों को पढ़ा करके अच्छी खासी इनकम कर सकते हैं। और इसकी जो बेस्ट पार्ट है जानते हो क्या है, वो ये है कि अगर आपको कुछ दिक्कत होती है इस ऐप को यूज करने में तो कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर देखो आपके ऊपर का नाम का लोगो दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर कंटेंट का ऑप्शन दिखेगा, कंटेंट ऑप्शन पर क्लिक करना है आपको, ठीक है। और यहाँ पर देखो सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे, जो भी ये समस्या की वीडियो कैसे अपलोड करें, लाइव कैसे पढ़ाएं, बच्चों से चैट कैसे करें, टेस्ट कैसे बनाएं, सारे वीडियो यहाँ पर अपलोड इनको आप देख सकते हैं। एक ग्रो का टैब दिखेगा, इस ग्रो के टैब में और भी काफ़ी सारी चीज़ें इनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। नीचे कम्युनिटी का ऑप्शन है, यहाँ पर बहुत सारे आप जैसे टीचर्स जुड़े हुए हैं तो यहाँ पर टीचर्स रेगुलर पोस्ट करते रहते हैं, तो यहाँ से भी काफ़ी कुछ चीज़ें आप लोग सीख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए लेफ्ट में देखिए ऊपर क्लासरूम पर आना है आपको, ऊपर देखिए आपको my profile का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ my profile पर जाना है और यहाँ पर पूरा आप चाहें तो देखिए यहाँ पर अपना सोशल मीडिया के लिंक वगैरह दे सकते हैं। अगर आप यूट्यूब चैनल चलाते हैं, फेसबुक चलाते हैं, ठीक है, या कोई आपका एप्लीकेशन दूसरा कुछ है तो प्रमोट करना चाहते हैं तो वो चीज़ें आप यहाँ से लिंक ऐड कर सकते हैं। इससे यहाँ पर भी बच्चे आपसे जुड़ेंगे, ठीक है। इंस्टीट्यूट का नाम देखो यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं, एडिट का बटन दिया वो यहाँ से आप इंस्टीट्यूट का नाम लिख सकते हैं। आपका जो डेटा रहेगा, कितने बच्चे आपसे जुड़े हुए हैं, कितने घंटे आपने लाइव पढ़ाया है, कितने घंटे पढ़ाया हुआ है, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी, ठीक है। और आप अपने इंस्टीट्यूट का लोगो यहाँ पर लगा सकते हैं, कवर फोटो यहाँ से आप लोग चेंज कर सकते हैं, तो सारी चीज़ें आप लोग कर सकते हैं। अब तक देखा जाए तो फ्री की एप्लीकेशन का सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है ये, ठीक है। बाकी सारे एप्लीकेशन तो पेड होते हैं, लेकिन फ्री में ये चीज़ें बहुत सारी चीज़ें आपको दे रहे हैं। आपके माइंड में एक प्रश्न आ रहा होगा कि हम यहाँ पर पढ़ा तो देंगे लेकिन बच्चे कैसे मिलेंगे और यहाँ पर हमारी इनकम कैसे होगी। तो दोस्तों बच्चे आपको खुद को लाने पड़ेंगे, ठीक है। बच्चे ये लोग नहीं देते हैं, यहाँ पर केवल ये ऑनलाइन टीचिंग एप्लीकेशन है, टीचिंग करने में ये आपकी मदद करेंगे पूरा, ठीक है। और जो आपकी इनकम होगी तो जितने आप बच्चे होंगे आपके उतने हिसाब से आपको इनकम होती जाएगी, ठीक है। तो बच्चों से आपको मैनुअली अलग से पेमेंट लेना पड़ेगा, यहाँ पर पेमेंट का कोई भी ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो I hope आपको सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई क्वेरी है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर आप खुद का एप्लीकेशन बनवाना चाहते हैं तो Teachmint से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इनसे खुद का एप्लीकेशन भी अपने कोचिंग के नाम से बनवा सकते हैं।